गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स। तुडें वी विल रिवाइज मल्टिप्लिकेशन विदाउट री गृपिंग। इसको आप मल्टिप्लिकेशन करेंगे। सबसे पहले आप क्या करेंगे? प्लेस वैल्यू बॉक्स बनाएंगे। सबसे पहले लिखेंगे। तो आप प्लेस वैल्यू बॉक्स बनाएंगे। जो आपकी डिजेट्स बिगर हैं उनको आप सबसे पहले लिखेंगे। 540 बिगर डिजेट है और 20 उससे छोटी है। तो आप ऐसे उनको यहां राइट डाउन करेंगे। और उनको क्या करने हैं? आपको मल्टिप्लाए करने है। फिर्स्ट अप आप सबसे पहले बन्स की डिजेट लेंगे। बन्स की डिजेट से आप उपर वाली इन डिजेट को मल्टिप्लाए करेंगे। अगर हम किसी को भी 0 से मल्टिप्लाए करते हैं तो उसका प्रोड़क्ट 0 ही आता है। अगर हम किसी को मल्टिप्लाए करेंगे तो वो 0 ही आएगा। अब हमने 10 वाले प्लेस को मल्टिप्लाए करना है। तो हम 10 प्लेस से ही इसको मल्टिप्लाए स्टार्ट करेंगे। के मल्टिप्लाए 2 0 0 2 4 0 8 2 5 0 10 इसमें आप यह ध्यान रखेगा कि डिजट के नीचे ही डिजट आए। अब देखें आपका 0 से मल्टिप्लाए हो गया और 2 से भी मल्टिप्लाए हो गया। अब आप इसे क्या करेंगे। प्लस करेंगे। 0 0 0 0 0 0 0 प्लस 8 8 0 0 0 1 तो यह आपका इसका प्रोड़क्त निकल गया। तो आप ऐसी इसको मल्टिप्लाए करेंगे। अब आप यह नंबर देखिए। इस नंबर इस 1, 10, 100 तो आप इसमें सबसे पहले प्लेस वैल्यू बॉक्स बनाएंगे। अब देखिए स्मॉल डिजिट क्या है हमारी 32 और बिगर डिजिट 613 तो आप बिगर डिजिट को उपर लेंगे। और किस से मल्टिप्लाए करने आपको इसको 32 से। तो सबसे पहले आप किस से मल्टिप्लाए करेंगे वन्स। वन्स के प्लेस पर क्या है यहां टू। तो टू को ऐसे वन्स, टैंस और हंडिट से आप मल्टिप्लाए करेंगे। टू तीज़ा 6 टू वन्स़ा 2 टू सिख्जा 12 स्टूडेंट्स इसमें आपको टेबल लर्न होने चाहिए ओके। फोर्थ क्लास में आपके टेबल का कॉर्स है। टू टू फिप्टीन तक आपको टेबल्स लर्न करने हैं। तभी आप मल्टिप्लिकेशन कर पाएंगे। अब आप 10 से स्टार्ट करेंगे 3, 3, 9, 3, 1, 3, 3, 6, 18 अब आपको क्या करना है। ग्रो अलाइन और इसको आपको प्लस करना है। 6, 9, 2, 11 आपको पता है अगर 10 हो या 10 से मौर नंबर हो तो हम यहाँ पर 1 एक कैरी करते हैं। बोरो करते हैं इसको ओके अब आप इन तीनों को प्लस करेंगे। 3, 2, 5, 1, 6, 8, 1, 9, 1 तो आप ऐसे इसको मल्टिप्लिकेशन करेंगे विदाउट री ग्रूपिंग। अब इसमें देखें आप मल्टिप्लिकेशन विद री ग्रूपिंग। पहले आपने मल्टिप्लिकेशन किया विदाउट री ग्रूपिंग। अब आप मल्टिप्लिकेशन करेंगे विद री ग्रूपिंग। इसके लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे 1, 10, 100, 1000 आप लेस फैली बॉक्स नहां तक बनाएंगे 1, 10, 100, 1000 यह आपकी बिगर डिजिट है तो इसको आप उपर लिखेंगे 1, 362 ओके और स्मॉल डिजिट क्या आपकी 32 आप यह ध्यान रखेगा इसको आप 1 से ही स्टार्ट करें लिखना आप सबसे पहले आपको 1s वाले 1s प्लेस पर क्या नम्बर है आपका 2 तो आप 2 से इसको स्टार्ट करेंगे तो 2 का टेबल आप पढ़ेंगे 2, 2's are 4, 2, 6 is 12, जब हमारा नम्बर 10 आता है, जब हमारा नम्बर 10 यह 10 से बिगर आता है तो आप क्या करेंगे once वाला number यहाँ नीचे लिखेंगे और one को क्या करेंगे यहाँ carry करेंगे बोरो करेंगे यहाँ पर आप बोरो को कभी भी plus करना भूलेंगे नहीं यहाँ हमने one को बोरो किया है now two का table आपको कहा तक पढ़ना है three तक two three is a six six number आया लेकिन आप यहाँ पर six में one को जो हमने यहाँ carry over किया था उसको आप plus करेंगे six में six plus one seven now two one is a two यह आपके one space का product निकल गया ओके now आपको ten space से आपको यहाँ start करना है ten space में आपका number क्या है number three अब आप three का table बढ़ेंगे three two is a six three six is a eighteen अब देखिए eighteen जो है वो ten से बढ़ा है तो आप one space वाला number नीचे लिखेंगे और यहाँ जो ten space पर one है उसको यहाँ carry over करेंगे again carry over three three is a nine और one ten ten की zero यहाँ और one को carry over three बढ़ा three plus one four ओके now अब आपको यहाँ पर इसको plus करना है four six plus two eight eight plus seven count करिए eight plus seven कितने होते है फिफ्टीन फिफ्टीन का five इधर और one को यहाँ आप carry over करेंगे ओके two plus one three और यह four आपने इसमें यह ध्यान रखना है कि जो आपने carry over किया है उसको आप plus करना नहीं भूलेंगे पहले आप इसका carry over करेंगे फिर three का carry over आप उसके ऊपर करेंगे ओके फिर यहाँ जो plus करेंगे यहाँ पर आपको उसका carry over यहाँ पर करना है understand student इसमें आप confused बिल्कुल भी नहीं होंगे इसके आप जितनी बार practice करेंगे उतना ही इसको अच्छे से कर पाएंगे आप so students आप 40 phase number तक अपनी worksheets बिल्कुल complete करेंगे ओके और इसकी बार बार अपनी practice करेंगे और यह जो sums है multiplication के इनको आप अपनी notebook में भी करेंगे ओके थैंक यू